मैं हूँ डॉन, अरे ना, आमी डॉन ना, आप ना रहता जानों, आमी अच्छी पारों आर एक बार, फिर मैं आगे आपके पास नहीं स्टोरी ने कर, डॉन में कौन-कौन था? शारू खान, प्रियंटा चोपड़ा और करीना कपूल खार, क्यों भूलते पार बे, क्यों भू पूलनो, की गॉल्पो? शारूख खान, डॉन टू में दिखेते हैं, कि मतु शारूख खान कैसे, रितिक रोशन को आउट करके, डॉन टू में एंट्री करनो, ओटा वोलो आमी, कि मतु अच्छी पूल वेडियो आपने दरके देखते लाग बे, फरान एपोस्ट काके, शे कि शारूख खान और फर्स्ट चॉइस छीलोना, जी हाँ, फरान शारूख खान को दौन के लिए, दौन चो के लिए नहीं लेना चाहते थे, तर पूरे, एमन कोरे की होए छे कि शारूख खान एफिल्म ता करनो, और रितिक रोशन के आउट करे दिलो, फरान ने रितिक के स अद्शाद, बोला था कि ये फिल्म करेंगे, उनको कास्ट करेंगे, लेकिन ऐसा क्या हुआ की शारूख खान को ने लिए, भखले ही शारूख खान एइफ दॉआ इने में, बहुते दिये छे, कि शारूख खान एफिल्म ता केर्यों खान आगे, और फ constitu, तर पूरे, असे, आपने देखोन आगे आरो शारुख खान इस नमर्ट थे के एमॉन करें चांस पेंचे कि रितिक रौशन फरहान ने जब देखा कि रितिक रौशन जो है वो इनफ मैच्वर नहीं लग रहे थे तब ही शारुख खान यानिकी वॉलिवूद के किंग खान की एंट्री विंग ड अप्तर और रितिक रौशन को उन्होंने जो कमिट किया था वो भूल गया ऐसा नहीं है रितिक रौशन को भी इस पे रोल मिला था अपना राख जुदी वोनोरा खें कि एक्टस सीन चीलो स्पेशल सीन जी हाई स्पेशल एपिरेंस में रितिक रौशन को फरहान अफ्तर न जुन रामपाल को शावलिन टेंपल एक्सपर्ट की देखरेख में उन्हें फाइट भी सिखाया गया ये फिल्म तो गजब हिट थी आगे हम बताते हैं कि इसके बाद भी रितिक के चांसेस कहा हो से पैं कि वो इस तिनेमर्टा यानि की डॉन कोड़ते पार में कि ना 2006 की ये ब्लॉकबस्टर मोवी थी और पाच में नंबर की सबसे जादा कमाई करने वाली मोवी थी तो इस फिल्म में रितिक तो नहीं नजर आए तो क्या लगता है अब अगले डॉन 3 में रितिक नजर आ सकते हैं हाला कि डॉन 3 के लिए रन वीर सिंग जो है सेलेक्ट हो चुक बाकी ऐसी ही नियूस के लिए आप देखिए पिक्चर पारो और चेपटी वॉलिफुट खबरों के लिए पिक्चर पारों को फॉलो करते रहें एको नाभी जाच्छी आर एई गॉल्पुटर की रोगम लागलो कमेंट करें जरूर बताएए चाटा श्रेष्ट भारत पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दमाएं और देखते रहें श्रेष्ट भारत